ओम सिरीगडे साय नमा मित्रो मैरागोरामिस्रा आप लोगों का अपने इस यूटूब चैनल आप और आपका भविशिकारकरम में एक बार पुने स्वागत करता हूँ आज हम बात करने वाले हैं तुला रासी के लोगों के जीवन में राहू के रासी परिवलतन का क्या प्रभाव पड़ेगा अभी 30 जुलाई 2023 को राहू मेश रासी से मीन रासी में आ रहा है अब चुकि आपको पता है कि राहू और केतू हमेशा वक्री यानि उल्टा चलते हैं राहू और केतू एक छाया ग्रह हैं ये जिस रासी में बैठते हैं ये उस रासी के अंसार फल देते हैं अब चुकि राहू मीन रासी में आ रहा है जिसका स्वामी गुरु होता है स्वामी होता है तो इस तरह से राहू जो मीन रासी में आ रहा है तो आपके जीवन में यह आपके लिए बिसेश लाव देने वाला है अब तुला रासी के जो लोग हैं अगर वो कोई दूर की यात्रा करना चाहते हैं देश बिदेश की यात्रा करने चाहते हैं तो उनको अप मैं आपको ये बता रहा हूँ कि तुलारासी के जो लोग हैं जिन लोगों के साधी बिवा में कोई रुकावट आ रही थी या बात बनते बनते नहीं जम रही थी तो ये बहुत ही सुनहरा समय तुलारासी वालों के लिए प्रारम होने जा रहा है अब आपके साधी बिवा से स ब्यापार बिजनेस कर रहे हैं तो आपको मन चाहा धन की प्राप्ती होगी आप नया कारी कलना चाहते हैं तो आप निश्चित तोर पे अपने नए काम के प्रैज बिलकुल उस्था के साथ प्रारम कीजिए आपको सफलता पूरी तरह प्राप्त हो रहा है अभी तक चुकि आपके स्वास्त में कुछ न कुछ गिरावट थी इसी डिटी इत्यादी पाचन से सम्मंदित कुछ क्योंकि गुरुचंडाल योग में स्वास्त पर सबसे ज़्यादा असर डालता है यह अब आपका स्वास्त अच्छा रहेगा खान पान आपका हाजमा की सक्ती बहुत अच्छी हो जाएगी आपका काम करने में भी पूरा मन लगेगा धार्मिकारी में भी आपका खूब मन लगेगा और सबसे अच्छी चीज यह है कि आपके भाई बहनों के साथ आपके बहुत ही अच्छे और मधुर संबन्द बनेंगे अब यहां पर मैं आपको यह भी बताना चाहता हूँ कि जो संतान आपके कोई नई पढ़ाई या नया नोकरी के लिए प्रयास करने वाले हैं या कर रहे हैं तो अब उनको सफलता मिलने का योग बन रहा है विशेश कर उन बच्चों के लिए जो अपने भविश के लिए बार बार प्लान बनाते थे फिर बदलते थे अब वो जिस विशेश को लेकर पढ़ाई करेंगे या जिस जगह पे नोकरी त्यारी के लिए कोशिस करेंगे उनको अब सफलता मिलने जा रहा है तुलारासी वालों के लिए सबसे बड़ा सौभागी की बात यही है कि अगर आप ब्यापार बिजनस से जुड़े हैं तो आपका काम तेजी से होने जा रहा है अगर आपके नोकरी कर रहे हैं पदोधनती में किसी तरह की रुकावट थी अजकारी के साथ थोड़े अनबन थे तो अब आपके संबन्द बहुत अच्छे हो जाएंगे अजकारी लोग भी आपको पूरी तरह से सहाईता करेंगे और आपके रुके हुए कारी बनने लगेंगे तो इस परकार मित्रों आज मैंने आप लोगों को तुला रासी के लोगों को बारे में राहु के रासी परिवर्तन के बिसे में बताया है मुझे आसा है कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो जरूर पसंद आएगा अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आता है और आपने मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिए नमस्का